आज हम Multigrain आटे का इस्तेमाल करके बहुत ही टेस्टी और बढ़िया सा नाश्ता बनाएँगे तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। पसंद आए तो शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। कौन सी सिटी से मेरा वीडियो देख रहे हो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। और इस रेसिपी को पूरा देखिएगा, बनाइएगा ज़रूर। तो चलिए मैंने आटा डाल दिया परात में, साथ ही डाल दूँगी मैं थोड़ी सी काली मिर्ची और नमक स्वाद के अनुसार और इसे अच्छे से आटे में हम मिक्स कर लेंगे। आटे को हमें गूंदना है तो काली मिर्ची काली मिर्ची की जगह पे आप लाल मिर्ची का भी इस्तेमाल कर सकते हो। एक चम्मच घी डाल देंगे और घी को भी अच्छे से आटे में मिला देंगे। यहाँ मैंने लगभग दो कप जितना आटा उठाया है। ये आटा मैंने कहाँ से लिया आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, अगर आपको जानना हो तो। बस पानी डालते हुए इसका आटा तैयार कर लेंगे। आटा जो है काफ़ी हेल्दी है, Multigrain atta है। 25 परसेंट मिलेट्स डले हुए हैं इसमें तो ये काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है, जो कि मैं रेगुलरली इसको इस्तेमाल कर रही हूँ पराठे के लिए या नॉर्मल रोटी बनाने के लिए। इसका कलर थोड़ा सा डार्क रहता है, लेकिन हेल्दी बहुत रहता है, खाने में भी बहुत ही अच्छा है। आटा गूंद कर बिल्कुल तैयार है, थोड़ा सा घी लगा के मैं इसको थोड़ा सा मसल दूँगी और आटे को हम 10 से 15 मिनट करने देते हैं रेस्ट। तब तक हम जो है बढ़िया से एक स्टफिंग तैयार करेंगे। तो आटे को मैं साइड में रख दे रही हूँ। स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ मैंने उठाए आज काले चने, जिसको मैंने रात भर सोक करके रखा था और इसको बॉईल कर लिया है। हम नॉर्मली जैसे रात भर सोक करते हैं चनों को और फिर उबालते हैं ना पाँच छः सीटी लगा के, बस वही मेरे पास पड़े थे। तो मैंने मिक्सी के जार में डाल के इसको ब्लेंड कर लिया। कोरसली आपको ब्लेंड करना है इसे और एक प्लेट में निकाल लीजिएगा। बहुत ही बढ़िया सा ये नाश्ता है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा आप। साथ ही बारीक कटे हुए प्याज इसमें डाल दिए, दो हरी मिर्ची बारीक कटी हुई। प्याज आप नहीं खाते तो आप स्किप भी कर सकते हो इसे। थोड़े से कड़ी पत्ते और धनिए बारीक कटे हुए डाल दिए इसमें मैंने। मसालों में मैं इसमें सिर्फ जीरा पाउडर इस्तेमाल कर रही हूँ, आधा चम्मच जीरा पाउडर आप अपने हिसाब से मसाले डाल सकते हो। थोड़ी सी कसूरी मेथी डाल दिया, फ्रेश मेथी हो तो आप वो डाल सकते हो। नमक मैंने डाल दिया है, थोड़ा सा ही बिल्कुल डाल दिया है, क्योंकि चने उबालते वक्त भी मैंने उसमें नमक डाला था। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, अच्छे से मिला दीजिए। स्टफिंग बनकर बिल्कुल तैयार है। चलिए आटे ने भी रेस्ट कर लिया है, तो इसको वापस से थोड़ा सा घी लगा के इसको मसल लेंगे और फिर इसकी लोई तोड़ लेंगे। तो ये बहुत ही हेल्दी सा मैं पराठा आपको बता रही हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आपको मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती हैं, खासकर पराठों की, ब्रेकफास्ट और स्नैक्स की, मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। सूखा आटा लगा के मैं इसको बेल लूँगी, तो एक रोटी की तरह पहले आपको बेलना है। बेलने का तरीका भी मैं आपको बताती हूँ। इस पराठे को हम स्क्वायर शेप में बनाएंगे तो कैसे बनाना है वो भी आप देखिए ज़रूर। तो बस ये रोटी बेल चुकी है, इसमें थोड़ा सा घी अप्लाई कर लेंगे और जो हमने स्टफिंग तैयार करके रखी है ना, टेस्टी सी, एकदम सिंपल सी स्टफिंग है, कोई ज़्यादा तामझाम मैंने नहीं किया है इसमें।
और आप बनाइएगा ज़रूर, आपको बेहद पसंद आएगा। और लगभग तीन चार चम्मच आप इसमें डाल दीजिएगा, जितनी स्टफिंग आपको पसंद हो डाल के फैला लीजिए। और इसको कुछ इस तरह से आप लपेट लीजिएगा ताकि इसका जो पराठे का शेप है ना, स्क्वायर शेप में आए। तो मैंने इसको इस तरह से बेल लिया। थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और साथ ही एक तरफ से मैं कलौंजी के दाने इस पर चिपका दे रही हूँ। आपको पसंद हो तो ज़रूर लगाइएगा, नहीं हो तो आप स्किप भी कर सकते हो। और कलौंजी के साथ आप चाहे तो बारीक कटे हुए हरे धनिए भी लगा के और फिर उसके बाद आप इसको बेल लीजिएगा बिल्कुल स्क्वायर शेप में। कुछ दिन पहले मैंने लौकी के पराठे की रेसिपी आप सबके साथ शेयर की थी जो आपको बेहद पसंद आई थी। तो मैं आशा करती हूँ ये वीडियो भी आपको बहुत पसंद आएगा, ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगी, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और लौकी के पराठे की रेसिपी आपने अभी तक नहीं देखी तो मेरे पेज पे जाके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही बढ़िया से पराठे बने थे। और ये वाला पराठा आप ज़रूर बनाइएगा। जो न्यू कमर्स हैं, मतलब न्यू न्यू है किचन में और अभी भी खाना बनाना सीख रहे हैं, तो उनके लिए ये रेसिपीज़ बेस्ट है। तो मेरे पेज को फॉलो करके रखिए। मैं सिंपल, ईजी और टेस्टी रेसिपीज़ रोज़ शेयर करती हूँ, रोज़ नए वीडियोज़ डालती हूँ और आप सबको सिखाती हूँ, तो आप ज़रूर बनाइएगा। और मेरी वीडियोस देख के आपने क्या क्या बनाया है ये भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और मेरी कौन सी रेसिपी आपको ज़्यादा पसंद आई है ये भी प्लीज़ बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। तो चलिए बातों ही बातों में मेरा पराठा बेल चुका है, इसको मैं आयरन तवे पे सेक लूँगी। थोड़ा सा नीचे से मैंने घी लगा दिया और इसको हम मीडियम टू लो करते हुए आराम से सेकेंगे ताकि अच्छी तरह से ये सिक जाए। तो और जैसे आपको लगे सेक चुका है थोड़ा, तो आप थोड़ा सा घी और या बटर लगा लीजिएगा। मैंने यहाँ पे घी का यूज़ किया है। घी मुझे पराठे में पसंद है तो मैं घर का बना हुआ घी इस्तेमाल करती हूँ पराठे में। तो कम ज़्यादा आप अपने हिसाब से लगा सकते हो, या आप नहीं लगाना चाहते हो, डाइटिंग कर रहे हो तो घी स्किप करके ऐसे ही सेक कर भी आप खा सकते हो। आप इसे अचार के साथ, दही के साथ, धनी पुदीने की चटनी के साथ आप इंजॉय कर सकते हो। तो ये देखिए मेरा पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। बहुत ही यम्मी सा टेस्टी सा पराठा है, बनाइएगा ज़रूर, आपको बेहद पसंद आएगा। तो आज मैं इसको इंजॉय कर रही हूँ दही के साथ, और दही के साथ साथ पापड़, सिंधी है तो पापड़ तो चाहिए ही चाहिए। <laughs> तो मेरा पराठा बनकर बिल्कुल तैयार है। आपको बना रहे हो और आज का वीडियो आपको कैसे लगा ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक के साथ साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। आप अपने फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ मेरी वीडियो को शेयर कर सकते हो। और ये बहुत ही टेस्टी सा यम्मी सा पराठा है, इसको बनाइएगा ज़रूर। कहाँ से वीडियो देख रहे हो कमेंट करके भी मुझे ज़रूर बताइएगा। मेरी रेसिपीज़ कैसे लगती है ये भी मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। तो चलिए मैं इसको खा रही हूँ दही के साथ, आप भी इंजॉय कीजिए, बनाइएगा ज़रूर। बहुत ही यम्मी सा है। Thanks for watching. जय श्री गणेश, वाहेगुरु जी।